Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Glam with Mouli. आज मैं फिर से अगेन आपके साथ न्यू Makeup Look के साथ आई हूँ गाइस। और Makeup Look आप देख ही सकते हैं कि कितना सुंदर Makeup Look आज अचीव हुआ है गाइस। तो ये Makeup Look बहुत ईजी था इसे अचीव करना गाइस। तो मैं Step By Step आपको पूरा इस वीडियो में बताऊंगी और सारे प्रोडक्ट्स की नॉलेज भी दूंगी कि आप मैंने क्या-क्या प्रोडक्ट यूज़ करे, कैसे-कैसे मैंने प्रोडक्ट्स को यूज़ करा और ये Makeup Look मैंने अचीव करा। तो गाइज़ इस Makeup Look को आप किसी भी फंक्शन में कर सकते हैं, बहुत इजी था इस Makeup Look को अचीव करना गाइज़। और काफ़ी अफोर्डेबल प्रोडक्ट के साथ मैंने Makeup Look अचीव करा है। तो टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करेंगे, आगे चलेंगे, देखते हैं Makeup Look मैंने कैसे अचीव किया।
तो चलिए गाइज़ अब हम अपना makeup स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले मैं अपना सीटीएम करती हूँ। तो सीटीएम करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है गाइज़। और सबसे पहले मैंने लेंस वेयर किए थे, उसके बाद मैंने लिया था सीवीवी का makeup फिक्सर मिस्ट है ये एक, और मिस्ट काफ़ी अच्छा रहता है फेस के लिए, एक टोनर का वर्क करता है। इसमें rose water and green tea है जो आपकी स्किन को अच्छे से हाइड्रेशन प्रोवाइड करेगी। और ये ऑल स्किन टाइप और काफ़ी अफोर्डेबल प्रोडक्ट है गाइज़ ये। अच्छे से मैंने इसे अप्लाई किया और उसको थोड़ा सा ड्राई होने दूंगी। नेक्स्ट मैंने लिया था यहाँ पर लैक्मे नाइन टू फाइव का विटामिन सी डे क्रीम। तो गाइज़ ये जो makeup है मैं डे टाइम में कर रही हूँ, तो एक काफ़ी अच्छा मॉइस्चराइज़र भी है और काफ़ी अच्छे से आपके फेस पर एक ग्लो भी लेकर आएगा। तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है इसको makeup में यूज़ करना। तो अभी कुछ टाइम में से मैं इसको यूज़ भी कर रही हूँ मॉइस्चराइज़र, इसका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा लगा मुझे। और अच्छे से मैं पूरे नेक तक अप्लाई कर रही हूँ और इससे क्या होगा गाइस, हमारा बेस है वो काफ़ी अच्छे से बनता है। इसके बाद मैंने लिया मामाअर्थ का vitamin C daily glow sunscreen with vitamin C and turmeric के साथ है गाइज़। और इसका जो एसपीएफ है वो है फिफ्टी और काफ़ी अच्छे से आपके जो सन, सन से प्रोटेक्ट कर देगा आपकी स्किन को, makeup में भी काफ़ी अच्छे से ग्लो लेकर आता है। अगर आप डेली भी इसे यूज़ करते हो तो काफ़ी अच्छा स्किन केयर है ये वाला, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है ये वाला सनस्क्रीन। अभी मैं रिसेंटली इसे यूज़ कर रही हूँ और अभी स्किन देख सकते हैं कितनी अच्छे से क्लीन और क्लियर हो गई है। तो काफ़ी अच्छे से इससे ग्लो आ जाता है। और आपको सनस्क्रीन ज़रूर अप्लाई करना है अगर आप डे टाइम makeup कर रहे हैं तो। इसके बाद मैंने प्राइमर लिया, तो प्राइमर मैंने यहाँ इनसाइट का लिया था, three in one primer, oil free primer है गाइज। और मेरी स्किन है वो ऑयली है तो इसलिए मैं ऑयल फ्री प्राइमर यूज़ करती हूँ। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आपको ड्यूई प्राइमर लेना चाहिए। और मैंने यहाँ मेरी स्किन को देखते हुए प्रोडक्ट को लिया था। नेक्स्ट मैंने लिया था आईब्रो फिल करनी, करनी है तो मैंने लिया था लियोन ब्यूटी का ये पैलेट, ब्रो पैलेट है गाइज। और ये काफ़ी अच्छा पैलेट है, अफोर्डेबल भी काफ़ी है और अच्छे से देखिए आपकी जो आईब्रोज है उसे फिल भी कर देगा। तो मैं इससे ही अपने आईब्रो फिल करती हूँ गाइस, काफ़ी नेचुरल भी लगती है। और शेड जो मैंने यूज़ करे हैं यहाँ मैंने दो शेड इसमें यूज़ करे जो ब्राउन से रिलेटेड थे।
और दोनों को मैंने मिक्स एंड मैच किया और अच्छे से अपने आईब्रो को फिल किया मैंने। फिर इसके बाद मैंने कंसीलर लिया था जो था इनसाइट का एच डी कंसीलर गाइस। इसकी कवरेज बहुत अच्छी है और अफोर्डेबल है, काफ़ी फुल कवरेज है ये और अच्छे से आपके जो फेस को कंसील भी कर देगा और लाइट वेट है काफ़ी ये गाइस। और इसका जो शेड था वो था एल एन टेन, ये इसका शेड है गाइस। मेरी स्किन फेयर है तो मेरी स्किन पर अच्छे से जाता है। अगर आपके भी स्किन फेयर है तो डेफिनेटली आप इसे ले सकते हैं। शेड नंबर इसका टेन है, एल एन टेन। और ये वाला शेड अच्छे से गया और मैंने आइज़ पर देखिए किस तरीके से लगाया है। इससे क्या होगा गाइज़, हमारी जो आइज़ के ऊपर थोड़ी बहुत भी पिगमेंटेशन होती है ये उसको अच्छे से हाइड कर देगा और जब हम आई मेकअप करेंगे तो हमारा आई मेकअप अच्छे से पॉपअप होकर आता है। इसके बाद मैंने देखिए सेलो टेप ली है और इसको देखिए इस तरीके से आप लगाइएगा और देखिए आपका जो आई मेकअप है एजेस कितने अच्छे बनेंगे। अगर आप बिगनर्स हैं तो डेफिनेटली आप इसी को ही कीजिएगा। मैंने यहाँ ली थी एंजल रोज़ की हेटेड विद लव पैलेट, जिसका आई शेड आई शेड काफ़ी पिगमेंटेड है गाइस और मुझे काफ़ी अच्छी लगती है वाली पैलेट। तो मैंने सबसे पहले जो शेड लिया वो हे बेबी कुछ करके शेड था। मैंने काफ़ी लाइटर से मतलब लाइट सा शेड लेकर उससे अप्लाई किया। नेक्स्ट मैंने एक ब्राउन शेड लिया था जिसका जो नेम है वो है रोज़ गोल्ड और ब्राउन शेड था ये कुछ। अच्छे से मैंने इसे एजिस में अप्लाई कर लिया था गाइस। देखिए मैं किस तरीके से अप्लाई कर रही हूँ, आप भी इसी तरीके से कीजिए और काफ़ी अच्छा एक लुक आएगा। आप सेलो टेप यूज़ कीजिएगा। इसके बाद मैंने अगेन वही कंसीलर लिया और देखिए गाइस मैं किस तरीके से कट क्रीज बना रही हूँ। ये बिगनर्स के लिए काफ़ी अच्छा है, इस तरीके से आप लगाइए, आपको एक गाइडलाइन मिल जाएगी कहाँ से कहाँ तक आपको ये कंसीलर लगाना है और बहुत अच्छे से कट क्रीज हो जाती है और बिल्कुल ना इक्वल बनेगी आपकी जो ये कट क्रीज है, बिल्कुल इक्वल आएगी। अगर आप चाहते हैं बिल्कुल इक्वल कट क्रीज बने तो इस तरीके से कीजिए। देखिए बिगनर्स जो लोग होते हैं उन्हें नहीं आता इतना, तो उनके लिए ट्रिक काफ़ी अच्छी है। इसके बाद मैंने पहले जो मैंने शेड लिया वो कुछ मैंने अपनी ड्रेस को ध्यान में रखते हुए यूज़ किया था और ये कुछ टर्कॉइज कलर था गाइस, मैंने इसको अप्लाई किया और ये बिल्कुल ड्रेस से मैच हो रहा था गाइस और मैंने जो ड्रेस डाली थी बिल्कुल उसके साथ गया ये वाला। और आप बताइए कि आपको कैसा लग रहा है अभी ये जो जितना I look मैंने क्रिएट किया है, कि आपको समझ आ रहा है और अच्छा लग रहा है ना आपको भी। तो गाइस मैंने देखिए पूरा इसे अप्लाई किया। इसके बाद मेन पार्ट जो इससे हमारा I look और इनहेंस हो जाएगा, मैंने यहाँ लिया था कलर एसेंस का सिल्वर लाइनर, लिक्विड लाइनर था गाइस। इससे मैंने जहाँ कट क्रीज जो बनाई थी उसके ऊपर एक लाइन ड्रॉ करी। तो ये जो इसके बाद मेरा I look काफ़ी अच्छा लग रहा था। इसके बाद मैंने सेलो टेप निकाल दिया गाइस और देखिए जो एजेस है वो दोनों आइज़ में इक्वल बने और कितने अच्छे से बन गए हैं। इसके बाद मैं लाइनर में कलर सेंस का ही लाइनर ले रही हूँ गाइज़ और जो कलर सेंस ब्रांड है गाइज़ काफ़ी अफोर्डेबल और रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा आता है इसका। तो ये वो जो लाइनर है, ये मेरा फेवरेट लाइनर है गाइज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगता है ये वाला लाइनर और अफोर्डेबल है और अच्छे से मैंने विंग आईलाइनर लगा लिया था। अब है फाउंडेशन गाइज़ तो मैंने आज लेते स्विस ब्यूटी का फाउंडेशन जो हाई कवरेज फाउंडेशन है वाटरप्रूफ है। और इसका शेड मैंने दो लिए थे, ज़ीरो टू और ज़ीरो ज़ीरो फोर। अच्छे से मैंने दोनों शेड को मिक्स किया और अपन जी ये ना दोनों ही शेड मतलब मेरी स्किन के नहीं थे, एक बहुत ज़्यादा फेयर था और एक बहुत ज़्यादा डार्क था गाइस। अगर आपके साथ भी कभी ऐसा हो जाए या आप किसी क्लाइंट को makeup दे रहे हैं और उनकी स्किन के अकॉर्डिंग आपका फाउंडेशन नहीं है तो आप कोई भी दो फाउंडेशन मिक्स करके एक शेड बना सकते हैं, जैसे मैंने बनाया है यहाँ पर। तो अच्छे से मैंने इसको देखिए अप्लाई किया, काफ़ी लाइट वेट ये फाउंडेशन है गाइस, वाटरप्रूफ भी है। तो मैंने अच्छे से इसको अप्लाई किया और बहुत मतलब फील नहीं हो रहा था फेस पर कि मैंने कोई फाउंडेशन लगाया, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और अच्छे से मैंने अपने फेस पर इसको अप्लाई करने के बाद मैंने अगेन कंसीलर लिया और अपने पॉइंट्स को हाईलाइट कर रही हूँ। तो मैंने कंसीलर लिया था इनसाइट का, जिसका मैं शेड भी आपको बता चुकी हूँ इसमें। और फुल कवरेज है गाइस, अगर आपको डार्क सर्कल वगैरह भी तो उसको भी अच्छे से हाइड कर देता है। और अगर आपके पास फाउंडेशन नहीं है तो आप इससे एक बेस भी बना सकते हैं, काफ़ी अच्छे से बेस का काम कर देता है। अब इसके बाद मैंने कंसीलर को ब्लेंड करना स्टार्ट किया और अच्छे से ब्लेंड हो रहा था। देखिए ब्लेंडिंग भी इसकी अच्छे से हो जाती है काफ़ी और बहुत मतलब ईज़ के साथ ये काम हो जाएगा आपका। और कवरेज तो आप देख ही सकते हैं मेरे फेस पर कितनी अच्छी इसने कवरेज दिया गाइस। अगर मैं बात करूँ कंसीलर में तो मैं डेफिनेटली आपको सजेस्ट करती हुई होंगी कि आप एक बार इस फाउंडे इस वाले कंसीलर को यूज़ कीजिए, आप नेक्स्ट टाइम भी इसी को लाएंगे क्योंकि ये बहुत अफोर्डेबल भी और रिज़ल्ट बहुत औसम है इसका। तो इसके बाद मैंने यहाँ पर लिया था ब्लशर, जो लिक्विड ब्लशर लिया मैंने, ये था सी वी वी का ब्लशर था और इसका जो शेड था वो था ज़ीरो थ्री और मैंने इसे अप्लाई किया। तो लिक्विड ब्लशर है गाइस और मैं ब्रश की हेल्प से लगा रही हूँ, आप चाहे तो ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से भी लगा सकते हैं। मैंने अब ब्रश से लगाया था गाइस। और तो आपको अभी देखो ऐसा लगेगा कि मैंने कितना ज़्यादा ब्लशर लगा लिया है और ये तो अच्छे से ब्लेंड भी नहीं हो रहा और काफ़ी मतलब ना देखिए आपको ऐसा लगेगा, पर अगर ये जब मैं makeup कंप्लीट होता जाएगा तो ये काफ़ी अच्छे से सेट हो जाता है। और अगर आप इसे लाएँ, लेकर आएँ और आपके साथ भी कुछ ऐसा हो तो आप बिल्कुल भी डरिएगा मत, थोड़ी देर में आप देखते हैं कितने अच्छे से सेट हो जाएगा। इसके बाद फेस को सेट करने के लिए मैंने लिया था इनसाइट का बनाना लूज़ पाउडर गाइस। देखिए कॉम्पैक्ट के जगह आप लूज़ पाउडर यूज़ कीजिए, इनका स्टे ज़्यादा होता है गाइस। और ऑयली स्किन वाले तो खासकर लूज़ पाउडर के साथ ही जाइए, उनको कॉम्पैक्ट यूज़ नहीं करना चाहिए, उन्हें लूज़ पाउडर यूज़ करना चाहिए अगर आप मेकअप का स्टे बढ़ाना चाहते हैं तो। इसके बाद मैंने ये पैलेट ली थी, ये थी स्विस ब्यूटी की स्कल्पिट पैलेट। शेड था इसका, नंबर था इसका ज़ीरो वन। एक कॉन्टोर पैलेट है गाइस, इसमें चार शेड आपको मिल जाएंगे। मैंने इसमें से डार्कर शेड लिया था एक और उससे मैं कॉन्टोरिंग कर रही हूँ। और अभी आप मेरा ब्लश देख सकते हैं गाइस, मेरा ब्लश बिल्कुल सेट हो गया है, बिल्कुल भी अभी ज़्यादा नहीं लग रहा है, जितना मुझे चाहिए था उतना है। और ये मैं कर रही हूँ गाइस अपने फेस पर ब्राउन्जिंग, जो स्विस ब्यूटी के मैं पैलेट से कर रही हूँ। और ब्राउन्जिंग उन्हीं लोगों को करनी चाहिए जो अपने फेस को शार्प दिखाना चाहते हैं, जिनका फेस पहले से ही शार्प है वो उसे स्किप कीजिएगा। और मैंने अच्छे से इसको किया। और गाइस अभी रिसेंटली मैं कुछ प्रोडक्ट्स मैंने चेंज किए, जैसे मैं मार्स का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ, डबल ट्रबल। गाइस ये मस्कारा ना मैं लिटरली आपको बताऊँ तो मैंने इतना अच्छा मस्कारा अभी तक नहीं यूज़ किया था, मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये वाला मस्कारा और शायद मैं आगे लॉन्ग टाइम तक इसे यूज़ करूँगी। काफ़ी अफोर्डेबल देखिए मस्कारा है और रिज़ल्ट इसका बहुत औसम है। आप अगर लैशेज़ नहीं भी यूज़ करेंगे तो भी ये लैशेज़ वाला लुक आपके आइज़ को देगा, क्योंकि ये लैशेज़ को बहुत अच्छी वॉल्यूम दे देता है। इसके बाद मैंने लैशेज़ ली, अच्छे से ग्लू लगाया उस पर। ग्लू जो मैंने यूज़ किया था वो भी मैंने सी बी वी का किया था और काफ़ी अच्छा ग्लू है, अच्छे से आपकी लैशेज़ को स्टिक कर देगा ये। मैंने लैशेज़ भी लगा लिया गाइस। अब मैं लिपस्टिक अप्लाई करूँगी तो उससे पहले मैंने स्विस ब्यूटी की यहाँ पर पेंसिल ली थी, आई ये lip pencil dark chocolate shade number था इसका बारह ट्वेल्व। और मैंने अच्छे से पहले अपने लिप्स के ऊपर इसे अप्लाई किया और अच्छे से इसमें मैंने लाइन ड्रॉ कर ली थी। इसके बाद मैंने लिपस्टिक ली थी इनसाइट की नॉन ट्रांसफ़र लिपस्टिक है गाइस, अभी रिसेंटली मैंने इसे परचेज़ किया है, काफ़ी अफोर्डेबल और बहुत अच्छा इसका मुझे रिज़ल्ट लगा। और इसका जो शेड था वो था थर्टी और ये वाला शेड आप ज़रूर परचेज़ कीजिएगा। ये वाला शेड काफ़ी न्यूड शेड और काफ़ी अच्छा है। अगर ऑफिस गर्ल हैं आप तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा है। इसके बाद मैंने ऊपर इसके एक ग्लॉस लगाया, तो देखिए ग्लॉस जो था वो था मेरा मेबलिन का, ये वायलन लिंक लिपस्टिक है। और दो शेड मिलाने के बाद काफ़ी अच्छा शेड बन के आया गाइस और मेरी लिपस्टिक काफ़ी सुंदर लग रही थी। इसका शेड था टेन लिपी और ये काफ़ी अच्छी लिपस्टिक है ये भी। और देखिए ग्लोसी तो लगेगी ही, पर स्टे बिल्कुल भी नहीं जाता, मतलब लॉन्ग लास्टिंग रहता है। ग्लॉसी होने के साथ साथ ये लिपस्टिक काफ़ी अच्छी भी है। देखिए गाइस थोड़ी सी कॉस्टली है, पर अगर आप अच्छी चीज़ में पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो डेफिनेटली इस वाले ग्लॉस या लिपस्टिक को लीजिए, काफ़ी अच्छा है। इसके बाद मैंने हाइलाइटर लगाया स्विस ब्यूटी पैलेट से और अपने मेकअप फिक्सर लेकर मेकअप को अच्छे से मैंने फिक्स कर लिया। इसी के साथ ये मेकअप कंप्लीट हो गया गाइज। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।